हेलो स्टूडेंट्स, नेक्स्ट हम डिस्कस करेंगे एग्जाम्पल नंबर 2। लास्ट वन की तरह ही है, एग्जाम्पल नंबर 1 की तरह ही है, बस आपको ब्रेक करना है और मॉड्यूलस के अंदर पॉजिटिव आएगा या नेगेटिव वो पता करना है, ठीक है। फर्स्ट केस से शुरू करते हैं। ओके, देखो फर्स्ट में 2 से 4 दे रखी, ठीक है, तो मैं लिमिट ले लेता हूँ, मान लो 2 से 3 कंसिडर कर लेता हूँ, फिर 3 से 4 कंसिडर कर लेंगे। फर्स्ट केस पर आओ, अगर मुझे x माइनस टू बनाना है तो मुझे बोथ साइड जो है माइनस टू करना पड़ेगा, ठीक है, करो टू माइनस टू यहाँ भी कर दिया, यहाँ भी कर दिया और यहाँ भी कर दिया, यहाँ पर 0 बना और यहाँ 1 बना। इसके हिसाब से x प्लस टू जो है इस इंटरवल के लिए आपके पास ग्रेटर देन इक्वल्स टू 0 है। इसका मतलब यहाँ मॉड्यूलस x माइनस टू, एक सेकंड, एक सेकंड, एक सेकंड, अंदर माइनस है यहाँ, मतलब कि ये जो x माइनस टू की जो वैल्यू बनी है अपने पास, है ना, इसका मोड जब मैं ओपन करूंगा तो मेरे पास पॉजिटिव का x माइनस टू निकलेगा। क्यों निकलेगा? क्योंकि ग्रेटर देन 0 है, ठीक है। वापस से x, अब x माइनस थ्री बनाना है, ठीक है, बोथ साइड मैंने माइनस थ्री कर देना है बस। अब यहाँ क्या हो रहा है, x माइनस थ्री जो है वो less than equals to zero है, इसका मतलब x माइनस थ्री का जो मोड है इस बार आपके पास क्या निकल के आ रहा है, नेगेटिव निकल कर आ रहा है। थर्ड केस देखो, टू माइनस फोर, ठीक है, माइनस टू और x माइनस फोर और x माइनस वन, इसका मतलब ये वैल्यू माइनस की वैल्यू के अंदर जो है चल रही है, इसका मतलब x माइनस फोर हर केस में जो है आपके पास फिक्स है, लेस देन इक्वल्स टू 0 ही होगी और x माइनस फोर का जो मोड होगा वो ओपन करने पर नेगेटिव x माइनस फोर निकलेगा। यानी इस केस के अंदर कौन से इंटरवल में, इस वाले इंटरवल में 2 से लेके 3 वाले इंटरवल में जो आपका एफ एक्स बनेगा, क्या बनेगा, पहले तो मोड लिखा जाएगा यहाँ पर, पहले तो मोड लिखा जाएगा इस इंटरवल के लिए, फिर हम इस मोड की जगह हम positive x minus two consider करेंगे, इस मोड की जगह हम नेगेटिव कंसीडर करेंगे और इस मोड की जगह भी हम नेगेटिव कंसीडर करेंगे। अब ओपन करो x minus two minus x plus three minus x plus four. अब बताओ कितना आंसर आया। देखो नेगेटिव एक्स से नेगेटिव एक्स चला गया तो एक तो नेगेटिव एक्स बचा है ना, आ, 3 और 4 7, 7 में से 2 गया तो प्लस का 5 बचा। यानी कि केवल आपको ये लिखने की जरूरत है इस इंटरवल के लिए, भाई इस पूरे फंक्शन की जगह ये लिख देना आप, है ना। अब आ जाओ सेकंड पर, 2 से 3 हो गया इंटरवल, अब आ जाओ आप 3 से 4 पर।
थ्री से फोर के इंटरवल पर, ठीक है, ठीक है भाई। फिर वही चीज, अगर मैं बोथ साइड माइनस टू करता हूँ, x minus two minus two, three में से टू गया one, x minus two, four में से टू गया तो इस बार साफ दिख रहा है ये वैल्यू जो है आपके पास भले ही जीरो से ग्रेटर ना हो, वन से टू है तो ऑब्वियसली बात है ग्रेटर देन इक्वल्स टू जीरो ही है, है ना? तो इस बार भी मैं इसको x माइनस टू को क्या कंसिडर कर सकता हूँ, positive x minus two consider कर सकता हूँ, ठीक है। अब आ जाओ इस पर, फिर से वैल्यू देखेंगे भाई हम, इस बार हम माइनस थ्री करेंगे, है ना। यहाँ जो होता है ना वो बनाने के लिए करते हैं ये अपन, ठीक है। तो x माइनस थ्री जो है, x माइनस थ्री जो है greater than equals to zero है, इसका मतलब modulus of x minus three क्या आ जाएगा आपके पास, पॉजिटिव x माइनस टू। फिर से इस बार फोर लाना है, minus one less than zero, यानी x माइनस फोर का जो मोड होगा इस बार नेगेटिव x माइनस फोर आएगा। अब मेरा कहने का मतलब ये है कि अब जो आपका फंक्शन है इस इंटरवल के लिए आपका जो फंक्शन होगा जो कि है x माइनस टू का मोड प्लस x माइनस थ्री का मोड, वो क्या बन जाएगा, इसकी जगह पॉजिटिव x माइनस टू, इसकी जगह एक सेकेंड ये क्या किया मैंने, x माइनस थ्री है, थ्री रहने दो ना, ये भी x माइनस थ्री ठीक है, ये value negative x minus four बन जानी है, ठीक है। ये कितना हो गया आपके पास, x प्लस x नेगेटिव का फाइव कर दिया मैंने थ्री टू करके, फिर माइनस एक्स फिर प्लस फोर, एक्स से एक्स चला गया, बचा कितना आपके पास, देखो एक तो पॉजिटिव एक्स बचा और फाइव में से फोर चला गया तो आपके पास नेगेटिव का वन बचा, ठीक है। मुझे बता दो यहाँ तक में कोई दिक्कत है क्या आपको, यहाँ तक के पॉइंट में किसी को कोई भी इशू लगे तो बताओ, ठीक है, आगे बढ़ सकते हैं। यानी कि अब जो क्वेश्चन है देखो, जो आपका क्वेश्चन है टू से लेके फोर, एक्स माइनस टू का मोड प्लस एक्स माइनस थ्री का मोड प्लस एक्स माइनस फोर का मोड डॉट डी एक्स, वो एक्चुअल में क्या हो गया है, टू से लेके थ्री का इंटरवल कंसीडर, ठीक है, minus four dot d x plus three से लेके फोर का इंटरवल कंसीडर, तो ये जो टू से थ्री का इंटरवल है ना, इसके लिए मैंने पहले यहाँ पर माइनस एक्स प्लस फाइव निकाल दिया है, ठीक है, minus x plus five, okay. और थ्री से फोर का जो इंटरवल है उसके लिए अपना एक्स माइनस वन निकाल दिया, सिंपल ना। वो यहाँ रख के भी करते तब भी वही एक ही बात है। अब कर दो इसका minus x square upon two plus five x three two, इधर आ जाओ, x square upon two minus x four three, बस इसको ले लेते हैं अपन नेक्स्ट स्लाइड में, यहाँ तो पूरा होगा नहीं सॉल्व, वेट अ मिनट, ठीक है। हाँ अब लगाओ आप यहाँ पर value, upper limit lower limit कैसे लगाओगे, माइनस थ्री का square upon two plus five three, फिर माइनस माइनस टू का square upon two plus five multiply, अब आ जाओ फोर का square upon two minus four, three का square upon two minus three, negative three three ज़ा नाइन upon two plus five three ज़ा फिफ्टीन, माइनस यहाँ देखो एक टू से एक टू चला गया तो नेगेटिव का टू है तो मैं इसको पॉजिटिव फोर कर देता हूँ। फाइव टू ज़ा क्या है आपके पास टेन है तो मैं इसको नेगेटिव का टेन कर देता हूँ। इधर आ जाओ, फोर फोर ज़ा सिक्सटीन, सिक्सटीन अपॉन टू यानी टू एट ज़ा सिक्सटीन, एट माइनस फोर है, फिर नेगेटिव थ्री थ्री ज़ा नाइन अपॉन टू है, फिर प्लस का थ्री है, ठीक है। अब ओपन करो, माइनस थ्री बाय टू ये रहा, मतलब नाइन बाय टू, फिर minus nine by two, fifteen में से पहले टेन को सब्सट्रैक्ट कर दो, फिफ्टीन में से टेन गया तो कितना बचेगा आपके पास, फिफ्टीन में से टेन गया तो सर बचेगा फाइव, फाइव और फोर कितना हो जाएगा नाइन। इधर आ जाओ, एट में से फोर गया तो कितना बचा आपके पास फोर, और थ्री को ऐड किया तो कितना हो गया सेवन। पहले इन दोनों का एलसीएम ले लो, माइनस का eighteen upon two plus nine और यहाँ पर कितना बच गया था सेवन, नाइन और सेवन कितना हो गया सिक्सटीन, टू से कट करो, टू नाइन जा तो माइनस नाइन प्लस सिक्सटीन तो कितना बच गया फाइव बच गया आपका आंसर। तो इसका आंसर हो चुका है फाइव। अब बताओ क्या समझ नहीं आया, क्लियर है यहाँ पे? So this is complete example number two. Next मिलेंगे एग्जाम्पल नंबर थ्री पर, ओके।